Hello student, welcome to BabiBiochem-Classes में आपका स्वागत है। स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं यूपी बोर्ड हाई स्कूल की कक्षा 10वीं परीक्षा 2022 विज्ञान जीव विज्ञान के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न यानी कि खंडगा वाले सेक्शन की बात करेंगे। ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि विज्ञान के पोर्शन के खंडगा में बात करने वाले हैं। इसमें first of all objective question हमने ऐड किया है। टोटल 13 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव दिखाए जा रहे हैं, यानी कि 1 से लेकर कितना 13 क्वेश्चन क्या है आपके ऑब्जेक्टिव हैं। कुछ इस प्रकार से हम यहाँ पे आपको करना क्या है बच्चों, जो भी हाई स्कूल के बच्चे देख रहे हैं ये क्या करेंगे क्या, खास करके उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। इस बार जो 2022 की परीक्षा देंगे वो स्क्रीनशॉट ले लेंगे। स्क्रीनशॉट लेने के बाद अपना क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये अगर कोई भी बच्चा अच्छे से पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर लेता है वो कमेंट करेगा। कमेंट्स करने के बाद उसको हम कुछ ना कुछ आ, खास करके प्रोवाइड भी करेंगे उसके लिए अलग से। तो जो बच्चा क्वेश्चन सॉल्व करता है तो बताएगा ज़रूर कमेंट्स करके, इंतज़ार करेंगे उसके कमेंट्स का। हम बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से स्टार्ट करने जा रहे हैं, ध्यान देना। इस तरीके से यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, यहाँ पे दिखाया जा रहा है these are the first question. यहाँ पे देख रहे हैं बच्चों, इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है आई होप। फर्स्ट, पादपों में वायु प्रदूषण कम करने वाली प्रक्रिया है श्वसन है, प्रकाश संश्लेषण, वाष्पोत्सर्जन, प्रोटीन। Then second question, grass नली पर लटकी हुई पत्ती के समान उपास्थि रचना कहलाती है एपिफैरिंक्स। सेकंड, घाटी ढापन, then alveoli and श्लेष्मावरण। Then third question, आहार नाल पर सी के आकार की संरचना होती है आमाशय, ग्रहणी, ग्रसनी, क्रीमरूप परिशेषिका। Then fourth question, क्रीमरूप परिशेषिका डॉट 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 का भाग है छोटी आंत, अग्नाशय, बड़ी आंत, ग्रास नली। इस तरीके से आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टूडेंट दिए जा रहे हैं, ध्यान देना। फाइव क्वेश्चन क्या है, मनुष्य के हृदय में कोष्ठों की संख्या यानी कि चैम्बर यानी कि पेशों की संख्या है, चैम्बर वही बात कर रहा है, कितने मनुष्य के हृदय में चैम्बर होता है, एक होता है, दो होता है, तीन होता है, चार होता है। इस प्रकार से आपको सही ऑप्शन पे टिक करना है। अगला प्रश्न है, पादपों में जाइलम का कार्य होता है, यानी पादपों में जो जाइलम होता है उसका कार्य क्या होता है, उत्सर्जी पदार्थों का संवहन करना, एंजल का संवहन, भोजन का संवहन, अमीनो अम्ल का संवहन। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है, किस तंत्र का भाग है मनुष्य में किडनी जो है वृक्क जो संबंधित है, पोषण से कि श्वसन से, उत्सर्जन की परिवहन से।
अगला क्वेश्चन then परागकोश में होते हैं बाह्यदल, अंडाशय, बीजांड, परागकण। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन मानव में मादा जनन तंत्र नहीं होता है? इंपॉर्टेंट है, अंडाशय, गर्भाशय, शुक्रवाहिका, डिंबवाहिनी। टेंथ क्वेश्चन क्या है? नर जनन अंगों से संबंधित ग्रंथि है प्रोस्टेट, श्वेत, एड्रिनल, एपिडिडाइमस। निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में बदल जाता है? पुंकेसर, वर्तिकाग्र, अंडाशय, बीजांड। ट्वेल्व क्वेश्चन, गुणसूत्र किस पदार्थ से बने होते हैं? प्रोटीन से कि आरएनए से, डीएनए से, ए व सी दोनों से। थर्टीन क्वेश्चन, समजात अंगों का उदाहरण है मनुष्य के हाथ तथा कुत्ते के अग्रपाद, मनुष्य के दांत तथा हाथी के दांत, आलू एवं घास के ऊपरी भूस्तारी, अनुप्रयोग सभी। इसमें से आपको बच्चों थर्टीन जो क्वेश्चन पूरे दिए गए हैं ये क्या है? ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है। आगे हम बढ़ते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप के बाद very short answer type question. जिस टाइप से आपके यूपी बोर्ड एग्जामिनेशन में आता है प्रश्न, उसी टाइप से हमने भी कुछ डिज़ाइन करने का प्रयास किया है, ध्यान देना बच्चों। अगला जो प्रश्न है अति लघुत्तरीय प्रश्न, जिसको वेरी शॉर्ट आंसर टाइप का क्वेश्चन कहा जाता है। पहला क्वेश्चन है इसमें, प्रकाश संश्लेषण की परिभाषा लिखिए तथा इसकी रासायनिक, इस तरीके से यहाँ पे आप जूम करके देखेंगे, इसकी रासायनिक रासायनिक अभिक्रिया का समीकरण दीजिए। इस प्रकार से पूरा क्वेश्चन इस प्रकार से है, स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले सकते हैं। और क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ रहे हैं आगे। कौन सा एंजाइम प्रोटीन पाचक में सहायक होता है? अगला क्वेश्चन, मानव पाचक, मानव पाचन तंत्र का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए। फोर्थ, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम लिखिए, उसके कार्य का वर्णन कीजिए। फाइव्थ, वसा का पाचन आहार नाल के किस भाग में होता है, उस पाचक रस का नाम लिखिए जो वसा पाचक वसा के पाचन में सहायक होता है। Then six, श्वसन को परिभाषित कीजिए। Then seven, श्वसन तथा दहन में अंतर लिखिए। दो तरल ऊतकों का नाम लिखिए। फुसफुस धमनी में किस प्रकार का रुधिर पाया जाता है और क्यों? मानव के वृक्क की खड़ी काट का चित्र बनाइए और उसके प्रमुख भागों का नाम लिखिए। वृक्क के प्रमुख कार्य कौन-कौन से हैं? जीवों के जनन की विखंडन एवं खंडन विधि को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का नामांकित चित्र बनाइए।
परागण पर टिप्पणी लिखिए। एलिल पर टिप्पणी लिखिए। Then fifteen, allele या युग्म विकल्पी किसे कहते हैं? मेंडल के प्रयोगों के आधार पर प्रभावी तथा अप्रभावी लक्षणों को समझाइए। संकरण तथा संकर तथा संकरण किसे कहते हैं? लघु उत्तरीय प्रश्न, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। एक क्वेश्चन कितने नंबर के आएंगे बच्चों? चार नंबर के आएंगे, ध्यान देना। यानी एक प्रश्न चार नंबर के आएंगे, जबकि ये प्रश्न जो था वेरी शॉर्ट आंसर टाइप का, एक क्वेश्चन दो नंबर का पूछा जाएगा, ध्यान देना। और इस तरीके से बहुविकल्पी की बात करेंगे तो बहुविकल्पी में एक प्रश्न एक नंबर का पूछा जाएगा। लघु उत्तरीय प्रश्न जैसे शॉर्ट आंसर में पहला क्वेश्चन जो है, श्वसन क्रिया को समझाइए, ऑक्सी तथा अनॉक्सी श्वसन में अंतर बताइए। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे श्वसन तथा श्वासोच्छ्वास में अंतर लिखिए। Then three question क्या है, प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारकों का उल्लेख कीजिए। Then अगला क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ कुछ इस प्रकार से दिखाया जा रहा है स्क्रीन पर। आहार नाल की संरचना तथा इस प्रकार से आएंगे, आहार नाल की संरचना तथा कार्यों का वर्णन कीजिए। Then fifth question, haemoglobin क्या है या कहाँ पाया जाता है, श्वसन क्रिया में इसकी भूमिका क्या है, इसको बताना है। Then मानव रुधिर की संरचना एवं कार्य का संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, वर्णन भी करना है इसको। रुधिर तथा लसिका में दो दो अंतर लिखिए। मनुष्य के हृदय का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए। वाष्पोत्सर्जन किसे कहते हैं, प्रयोगों द्वारा वाष्पोत्सर्जन क्रिया का विवेचना कीजिए। जड़ में जल का संवहन का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए, उस ये बनाना है। Then eleven question, उत्सर्जन किसे कहते हैं, मनुष्य के शरीर में कौन-कौन से उत्सर्जी अंग पाए जाते हैं। ट्वेल्व क्वेश्चन, कायिक परिवर्तन किसे कहते हैं, इसकी विधियों का वर्णन कीजिए, उदाहरण सहित वर्णन करना है। थर्टीन क्वेश्चन, द्विनिषेचन या त्रिसंलयन किसे कहते हैं, नामांकित चित्र से वर्णन करना है। फोर्टीन क्वेश्चन, जनसंख्या वृद्धि होने वाली चार हानियाँ यानी समस्याएं लिखिए। फिफ्टीन क्वेश्चन, परिवार नियोजन किसे कहते हैं, मानव जनसंख्या वृद्धि को रोकने एवं उपायों का उल्लेख कीजिए। सिक्सटीन क्वेश्चन, समयुग्मजी एवं विषमयुग्मजी में अंतर लिखिए। Then seventeen question क्या है स्टूडेंट, मेंडल के पृथक्करण नियमों को उदाहरण देते हुए समझाइए। Then eighteen, लक्षण प्रारूप तथा जीन प्रारूप में अंतर स्पष्ट कीजिए। नाइनटीन क्वेश्चन, लिंग निर्धारण किसे कहते हैं, मानव लिंग निर्धारण की प्रक्रिया को समझाइए। Then twenty question, उत्परिवर्तन किसे कहते हैं, उत्परिवर्तन किस वैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया। इस प्रकार से आपके ट्वेंटी क्वेश्चन क्या रहे, शॉर्ट आंसर टाइप यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न इस प्रकार से। लास्ट जो सेक्शन के क्वेश्चन होते हैं आपके पेपर में, जिसको विस्तृत प्रश्न कहा जाता है, जिसको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी कहते हैं, यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप का क्वेश्चन। ध्यान देना बच्चों, ये जो प्रश्न होता है एक प्रश्न सात नंबर का आता है इस प्रकार से। पहला प्रश्न इसमें क्या है, प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रियाविधि का वर्णन करना है। आगे चलते हैं बच्चों दूसरे क्वेश्चन की तरफ। ध्यान देना, हम लॉन्ग आंसर टाइप की बात कर रहे हैं अभी। इसमें जो दूसरा क्वेश्चन है, कहा जा रहा है प्रयोगों द्वारा सिद्ध कीजिए कि, ध्यान देना इंपॉर्टेंट है, प्रकाश संश्लेषण के लिए प्रकाश एवं कार्बन डाइऑक्साइड आवश्यक है। यानी प्रयोग द्वारा सिद्ध करना है कि जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है उसके लिए प्रकाश एवं कार्बन डाइऑक्साइड किस प्रकार से आवश्यक है उसको बतलाना है। थ्री क्वेश्चन क्या है, मनुष्य के पाचन तंत्र का सचित्र वर्णन करना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन फोर्थ देख रहे हैं, मानव हृदय का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए, चित्र की सहायता से इसका वर्णन करना है। उसके साथ के साथ इसमें धमनी तथा शिरा में अंतर बताना है। देन फाइव क्वेश्चन, मूल रोम द्वारा जल का अवशोषण किस प्रकार होता है, चित्र की सहायता से समझाना है। सिक्स क्वेश्चन, उत्सर्जन से क्या तात्पर्य है, मनुष्य के उत्सर्जी अंगों वृक्क नलिका एवं वृक्काणु जिसको नेफ्रॉन कहा जाता है उसका नामांकित चित्र बनाना है। अगला क्वेश्चन नंबर सेवन, निषेचन किसे कहते हैं, दो निषेचन को स्पष्ट कीजिए तथा निषेचन के पश्चात होने वाली घटनाओं का भी वर्णन करना है। एट क्वेश्चन क्या है, पुरुष जनन यानी कि जिसको नर जनन अंगों का नामांकित चित्र बनाना है, मादा जनन अंगों का नामांकित चित्र बनाना है। परिवार नियोजन की आवश्यकता एवं उसकी विधियों का वर्णन करना है। देन इलेवन क्वेश्चन, मेंडल के नियमों को उचित चित्रों की सहायता से वर्णन करना है। ध्यान देना बच्चों, ये सभी आपके बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो कि हाई स्कूल में पूछे जाएंगे इस बार 2022 में। तो जीव विज्ञान वाले सेक्शन खंड गा की हमने बात कर दी गई है। ध्यान देना बच्चे, जो भी बच्चे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे वो कमेंट करेंगे, उनके साथ साथ वहाँ पर हम एक टेलीग्राम चैनल का लिंक अप्लाई करेंगे, तो उस लिंक पर आप ज्वाइन हो जाएंगे। ज्वाइन होने के बाद आपको करना क्या है, आप जो भी प्रश्न सॉल्व किए रहेंगे जो बच्चे, उनको उस सभी प्रश्न को सॉल्व करने के बाद अपना जो भी आंसर लिखेंगे उसका फ़ोटो खींच के सेंड करेंगे, जिससे पता चलेगा कि आप कितना प्रश्न सॉल्व कर पा रहे हैं। ध्यान देना बच्चों, जो बच्चे सॉल्व करेंगे क्वेश्चन उनके लिए बता रहे हैं, और ख़ास करके सभी बच्चों को क्वेश्चन सॉल्व करना है जो इस बार हाई स्कूल में का एग्ज़ाम देने वाले हैं यूपी बोर्ड 2020 का, 2022 यानी 2022 का, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो I hope बच्चों आपको क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। Then thanks for watching video student.